आप लोग फाइन है ठीक है ओके आजम मैं सुरी हिंदी की बुक निकाली है भाग वन भाग दो भी रहने देजी भाग वन जैसे आप लोग को पता है कि हमारा क्या इक्सटार्ट होने वाला है हाँ फेरली एक्जाम ठीक है टाइम टेबल आप लोग को मिल गया है नाइन तारिक से है तो इसमें देखिए ना कि आप लोग कल हम लोग पढ़े थे कि क्लास और हुमर बोले थे क्या प्रसेंट करिए का प्यासा कौवा और चित्र कथा ठीक है दियेगा चित्र में रंग भरिए हुमर था मेरा तो आज इसमें हम सुरू कर रहा है यहाँ पे दिय अभ्यास करेंगे मात्राओं का आप कुछ और कुछ स्वर और उनकी मात्राएं सिख चुके हैं हम लोग से कि तर्यू के जिम सिखें हैं ना कि आये इन्हें दोहरा है आ बड़ी बड़ाओ ए ओ यह इस पार्ट एक में क्या आएगा आ की मात्रा बड़ी बड़ाओ ए ओ यह स पाटे एक तो आप लोग बूक निकालिए पाटे पुस्तर की पेज नंबर फोर पे आ जाईए हिंदी पाटे पुस्तर की किताब निकालिए और उस अब पच्चे सब बच्चे नहीं तो इस पर भी आपका मार्क्स कटेगा ठीक है फाइफ हम लोग फाइफ मार्क्स देते आपके एक्टिविटी और नोटबुक वगर पे तो इसमें सब बच्चे अपने वीडियो पढ़ते हुए रिवीजन करते हुए सेन करेंगे हमारा क्या हो रहा है रिवीजन वर्क हो रहा है दोहरा रहे हम लोग फिर से हिंदी में ठीक है तो मात्राओं का अभ्यास है तो मा स्वर और मात्राओं का सिख चुके हैं और आगे इन्हें भी धोराएंगे ठीक है चलिए देखिए इसमें पेज नंबर 5 पे पेज नंबर 5 पे देखिए दिया है कि स्वर और वेंजनों को जोड़कर चित्र और चित्र पुरा किजिए और इसमें रंग भरिए यहां देखिए रेड़ वाला जितने ये स्वर क्या लिखा है बढ़ाओ दिखा है तो यह यह क्या दिया है तो इनको क्या करना है जोड़ना है और फिर उसके बाद दिया है स्वर और वेंजन तो वेंजन यह है कखागा अंगल चचाँ जजाँ यह टोतब लिए है ना और क्या करना है इसको जोड़ना है बिंदू को दियेगए बिंदो को क्या करना है जोड़ना है ऐसे जोड़ देंगे और इस चित्र को जब जोड़ देंगे तो इसमें क्या करेंगे रंग भरेंगे इसमें आप लोग रंग भरेंगे कोई साभी रंग भर दीजिएगा ऐसे ठीक है यह बस हम आपको समझा रहा है और नीचे वाटर बना दीजिएगा ठीक है यह क्या है मच्छिली किस इसका चित्र है मच्छिली का चलिए समझ गए यह आपको करके मुझे सेन करना है होमवर्क रहेगा ठीक है यह क्या रहेगा होमवर्क अब आजाएए पेज नंबर पेज नमबर 6 पे अब आज आईए पेज नमबर 6 पे दिया है बिना मातरा वाले सब्द क्या दिया है बिना मातरा वाले सब्द पेज नंबर 6 पे क्या दिया है बीना मातरा वाले सब्द मतलब इनको क्या करना है पढ़ना है और समझना है आपका ये पेपर में हार हालत में आएगा पहला दिया है जो यह क्या लेखा है अब घर फल रखरक और अगर अमर अचकन अचकन अजगर अजगर यह सब क्या है बीना मात्र के मतलब इसमें कोई मात्रा नहीं लगा हुआ है जैसे यहां देखे लिखा है आओ गाए मिस ऑ में की मात्रा है और ए में चेंद में दू मतलब यह मात्रा वाला है लेकिन जो हम यह पढ़ रहे हैं यह सब क्या है बिना मात्रा वाले सब्द है इसको आपको ध्यान से पढ़ना है और जैसे आज सकता है पेपर में दो अच्छर वाले सब्दों को लिखिए ठीक है एक चार अच्छर वाले सब्दों या बीना मात्रा वाले सब्दों को सर्किल कीजिए गोला बनाईए ऐसे आजाएगा तो आपको क्या करना है ध्यान पूर्वा किसको करना है और पढ़ना है समझे पिर दिया है आओगा है आमान आमन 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 चल चल अब अब घर घर चल अमन आमन अब घर अमन आमन चल अब घर चल सर मत मत जहतक सर मत जहतक सर पट सर पट चल चल अब घर चल चल अब घर चल क्या है ये बीना मांतरा वाले सब इसको एक बार का लेते हैं अमन अमन चल अब घर चल मत मटक सर मत जटक सर पट चल चल अब घर चल चल अब घर चल ये बीना मात्रा वाले सब्द है इसको ध्यान से पढ़ना है कि दो अच्छर वाले में ये देखे ये उपर वाले क्या है दो अच्छर है और ये क्या है अमर अमर तीन अच्छर वाले सब सब्दें यहां करें कि नीचे दिये सब्दों को पड़कर सही चित्र से मिलान किजिए पैला सब्द है कमल इसका चित्री यहां पे जिसको क्या करेंगे मिलान करेंगे कमल से फिर घर घर अब घर से इसको मिलाना है फिर फल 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 से इसको क्या करना है मिलाना है थर मस इस चित्र को मिलाते हुए क्या करना है ये बीना मांत्रा वाले सब्दु को हमको सीखना है दोराना है और आप इसका बीना मांत्रा वाले सब्दु को घर पे पांच दो अच्छर वाले, पांच तीन अच्छर वाले और पांच चार अच्छर वाले सब्द लिखिएगा पांच पांच धोरा लिजिएगा और इसको गा लिजिएगा और इसके चीतर से मिलान करने वाला भी समझ चाहिएगा कि ये क्या है ओके आई इसको पढ़ते हुए वार्स वीडियो बना की भेजिना है और आपका होमर्क है पेज नंबर फाइफ वाला विंदुस्वर और वैंजोलनों को जोड़कर उचीतरपुरा कीजिए और उसमें रंग वरिये उसको करते हुए मुझे भेजिना है सो मुझे भेजिना है तरह करते हैं यूए नाइस देओ